अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास में आप सबका खैर मकदम है। बृहन मुंबई महानगर पालिका वर्चुअल क्लास की जानिब से मैं शहनाज आप सब प्यारे बच्चों के लिए एक प्यारा सा मज़ेदार खूबसूरत वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। इस वीडियो में बहुत सारी नई बातें आपको सीखने मिलेगी। तो फिर चलते हैं एक नया वीडियो हर बार की तरह देखने के लिए और कुछ नई बातें सीखने के लिए।
An MCGM presentation by Virtual Class Online Education.
अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बच्चों, आज तो मैं बहुत ही मज़ेदार नज़्म लेकर हाजिर हुई हूँ। आपको भी बहुत पसंद आएगी, बड़ा मज़ा आएगा। लेकिन इससे पहले मुझे आपको कुछ सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। तैयार है ना आप लोग? वेरी गुड वेरी गुड हाँ तो अब मुझे ये बताइए, साल में कितने महीने होते हैं? अरे वाह वेरी गुड आप तो बहुत होशियार हैं आप लोग तो। यस साल में बारह महीने होते हैं। अच्छा अब ये बताइए, साल में कितने मौसम होते हैं? हम्म वेरी गुड साल में तीन मौसम होते हैं। कौन कौन से, कौन बताएगा? जल्दी जल्दी, कौन बताने वाला है? बताइए जल्दी से। वेरी गुड साल में तीन मौसम होते हैं, सर्दी, गर्मी और बरसात। हर मौसम कितने महीने का होता है? चार महीने का। तो बच्चों, आज हम लोग बरसात का मौसम पढ़ने जा रहे हैं। बरसात नज्म। मज़ा आएगा ना? बरसात का मौसम भी है, बारिश भी हो रही है। जब बरसात होती है तो आसमान में काली घटा छा जाती है, बिजली कड़कती है, बादल गरजते हैं और ज़ोरदार बारिश होती है। और ऐसे में अम्मी गरम गरम शाम के वक्त पकोड़े बनाती है। वाह तो उस वक्त ये नज़्म तो बहुत ज़रूर सुनना आप लोग, बड़ा मज़ा आएगा। लेकिन सिर्फ़ बारिश में ही नहीं, ऐसे भी आपको पढ़नी है नज़्म और नज़्म पढ़ के याद करके ऑडियो बनाकर। आप लोग तो ऑडियो वीडियो बनाने में एक्सपर्ट हो गए हो, तो इस नज़्म को सुनना है आप लोगों को और इसका ऑडियो बनाकर अपनी टीचर को भेजना है।
बच्चों, फिर से एक बार कह रही हूँ मैं आप लोगों को, क्या करना है आप लोगों को? डिस्क्रिप्शन में जाकर गूगल फॉर्म भरना है। और इसमें तो आप लोग एक्सपर्ट हो गए। अगर आप लोग को नहीं आता तो घर में आप ही होगी, भाई होंगे, मम्मी पापा हैं, तो उनसे कहिएगा कि वो आपकी मदद करे गूगल फॉर्म भरने में। और ये गूगल फॉर्म सिर्फ बच्चे ही नहीं, टीचर्स और दीगर अफराद भी भरेंगे जो ये वीडियो देख रहे हैं। और स्पेशली ख़ासकर बच्चों के लिए इसमें जो सबक पढ़ाया जाता है उसके मुतालिक कुछ सवालात पूछे जाते हैं जो बच्चों को देना रहता है। बच्चों, आप लोगों को तो पता ही है, है ना? पता है ना आप लोगों को? तो चलते हैं नई नज़्म पढ़ने के लिए। तो शुरुआत करते हैं अल्लाह के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ओहो, कौन सा मौसम दिखाई दे रहा है यहाँ पर स्क्रीन पर? बरसात का मौसम। जमात चाहरुम, मजमून है उर्दू, उन्वान है बरसात नज़्म। मैं मौलिमा Shaikh Shehnaz. देखो बच्चा भी क्या कर रहा है, बरसात के मौसम का मज़ा ले रहा है। उन्वान बरसात नज़्म। पहले हम लोग नज़्म सुनेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। तो तैयार हो जाइए नज़्म सुनने के लिए।
आ गई ठंडी हवा बरसात की, छा गई काली घटा बरसात की। दल के दल बादल उमड़ कर आ गए और सारे आसमां पर छा गए। हे लो वो गरजे वो आई बूंदियां, दीद के काबिल है ये सारा समा।
लो वो छींटे जोर से आने लगे, पानी पर नाले भी बरसाने लगे। वो गरज बादल की वो बारिश का जोर, शहर की गलियों में वो बच्चों का शोर। बेतहाशा दौड़ते फिरते हैं ये, उठ खड़े होते हैं जब गिरते हैं ये। नाव कागज की बनाता है कोई, गीत सावन के सुनाता है कोई।
बच्चों, अभी आप दोबारा ये नज़्म सुनेंगे। मज़ा आ रहा है ना सुनकर? अरे वाह, सभी के चेहरे पर हंसी दिखाई दे रही है। मज़ा आ रहा है ना सुनकर? दिखाई तो दे रहा है, सबको मज़ा आ रहा है, चेहरे पर जो हंसी है। तो चलते हैं फिर से एक बार नज़्म सुनने के लिए।
आ गई ठंडी हवा बरसात की, छा गई काली घटा बरसात की। दल के दल बादल उमड़ कर आ गए, और सारे आसमां पर छा गए। हे लो वो गरजे वो आई बूंदियां, दीद के काबिल है ये सारा समा। लो वो छींटे जोर से आने लगे, पानी पर नाले भी बरसाने लगे। वो गरज बादल की वो बारिश का जोर, शहर की गलियों में वो बच्चों का शोर। बेतहाशा दौड़ते फिरते हैं ये, उठ खड़े होते हैं जब गिरते हैं ये। नाव कागज की बनाता है कोई, गीत सावन के सुनाता है कोई।
तो बच्चों हम लोग चलते हैं कलीदी अल्फाज की तरफ। और ये अल्फाज ऐसे याद करिए बच्चों कि आपको इनमें से कोई भी लफ्ज़ कहीं भी नज़र आए लिखा हुआ तो आपको पढ़ने आना चाहिए। तो अल्फाज देखते हैं बच्चों। ठंडी, पढ़िए मेरे साथ, ठंडी, बरसात, बरसात, छा गई, छा गई, काली घटा, काली घटा, दल के दल, क्या पढ़ेंगे इसे? दल के दल, बादल, उमड़ कर, आसमां, गरजे। हाँ, बूंदियाँ पर गिर रही हैं बारिश की। आई बूंदियाँ, आई एक बूंद बोलेंगे, बूंद आई। अब यहाँ पर बूंदियाँ हैं इसलिए आई पढ़ रहे हैं हम लोग। यहाँ पर एक बूंद होती तो हम लोग कहते हैं बूंद आई, लेकिन यहाँ पर कई बूंदियाँ आ रही है इसलिए हम लोग पढ़ेंगे आई। क्या पढ़ेंगे हम लोग? आई बूंदियाँ। दीद, दीद देखने के काबिल, काबिल, समा, गरज, बारिश, जोर, शहर। कितना खूबसूरत समा है, है ना? दिल को बहा रहा है ना ये समा। ऐसे खूबसूरत मंजर दीद के काबिल होते हैं। गलियों, बच्चों, सावन, शोर, बेतहाशा, दौड़ते, फिरते, कागज़, गीत, आ गई ठंडी हवा बरसात की। अभी हम लोग ने अल्फाज पढ़े ना, कलीदी अल्फाज, तो आपको पहचान हो गई होगी इन अल्फाजों की। आ गई ठंडी हवा बरसात की, छा गई काली घटा बरसात की, छा गई काली घटा बरसात की। जब बरसात आती है तो पहले क्या होता है, ठंडी हवा आती है, तो हमें समझ में आता है ठंडी हवा आ रही है। आसमान पर काली घटा छा जाती है तो हमारी समझ में आ जाता है कि अब क्या होने वाली है, बरसात। दल के दल बादल उमड़ कर आ गए, यानी कि जैसे ही बारिश होने वाली रहती है तो काली घटा छा जाती है, बादल उमड़ कर ऐसा लगता है आ जाते हैं। अभी कुछ देर पहले, अभी तो बरसात का मौसम चल ही रहा है, आप लोगों को अंदाज़ा भी है कि कभी धूप निकलती है और अचानक से बादल छा जाते हैं पूरे आसमान पर और बारिश होने लगती है। तो दल के दल यानी कि बादल उमड़ कर आ गए और सारे आसमां पर छा गए। अचानक बादल छा जाते हैं, दल के दल बादल उमड़ कर आ गए और सारे आसमां पर छा गए। देखते ही देखते क्या हो गया, बादल से आसमां घिर गया, यानी आसमां पर बादल छा गए। एलो वो गरजे, वो आई बूंदियाँ। बादल गरजे और क्या होने लगी, बारिश होने लगी। दीद के काबिल है ये सारा समा, ये समा जो है देखने के काबिल है। और हम लोग बारिश होती है जब अच्छा लगता है तो हम लोग क्या करते हैं, हमारे घरों में से झांकते हैं, खिड़कियों में से झांकते हैं कि अरे वह कितना अच्छा लग रहा है हमें। तो बारिश का ये समा बहुत ही प्यारा लग रहा है।
लो वो छींटे ज़ोर से आने लगे। पानी परनाले भी बरसाने लगे। जब बारिश होती है तो ज़ोर से छींटे आते हैं ना, और नालों में से क्या होने लगता है, पानी बहने लगता है। वो गरज बादल की, वो बारिश का ज़ोर, बादल की गरज घड़ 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 गरजते हैं और बारिश भी कितने ज़ोर से होने लगती है। शहर की गलियों में वो बच्चों का शोर। जैसी बारिश होती है बेटा, बच्चे क्या होने लगते हैं, बाहर निकलते हैं गलियों में और भीगने लगते हैं, शोर मचाने लगते हैं, उनको बड़ा ही मज़ा आता है। आप लोग ने भी किया होगा, लेकिन अभी क्या है, घर से बाहर निकलना खतरे से खाली नहीं है, क्योंकि बाहर कोरोना फैला हुआ है। इसीलिए तो बीएमसी ने, शिक्षण विभाग ने आप लोगों की स्कूलों को बंद रखा है ताकि आपकी हिफाजत हो सके। इसीलिए बच्चों, आप लोगों को बिला ज़रूरत घर के बाहर नहीं निकलना है, घर के अंदर ही रहना है और घर के अंदर से ही बारिश का मज़ा लेना है। बेतहाशा दौड़ते फिरते हैं ये। बेतहाशा दौड़ते फिरते हैं, यानी कि ना आगे देखते ना पीछे देखते, बस दौड़ते चले जाते हैं। उठ खड़े होते हैं जब गिरते हैं ये। अब बेतहाशा दौड़ेंगे तो क्या होगा, गिर पड़ेंगे। गिरते हैं तो बच्चे किसी को उठाने का इंतज़ार नहीं करते, क्योंकि वो खुद से दौड़ रहे थे और खुद से क्या हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं और फिर से बेतहाशा क्या करने लगते हैं, दौड़ने लगते हैं। नाव कागज़ की बनाता है कोई, गीत सावन के सुनाता है कोई। अब जब बारिश होती है, पानी बहता है, तो क्या करते हैं, कागज़ की नाव बनाकर पानी में बहाते हैं ना, और खुश होते हैं आप लोग। हम भी बहुत खुश होते थे हमारे टाइम पर। हम जब छोटे थे तो जैसे बारिश होती थी, थोड़ा पानी जम जाता तो हम लोग क्या करते, कागज़ की नाव बना के उसमें बहाते और गीत सावन के सुनाता है कोई। और कभी कभी दिल चाहता कि सावन के गीत सुनाए, बारिश के गीत गाए, जो नज़्म हमें याद होती थी वो गीत गाते थे। अब देखिए बरसात है, अब आप लोग बरसात नज़्म याद करेंगे तो क्या होगा, जब बरसात होगी, ज़ोरदार मूसलाधार बारिश होगी और आपको ये नज़्म पसंद आएगी तो आपने याद कर रखी होगी, तो आपको बाहर जाने नहीं मिलेगा, लेकिन आपका दिल चाहेगा वो नज़्म गाँव बरसात को देखकर। बच्चों, अभी सवालों के जवाब देना है। अरे बाबा, क्यों डरते हो? लिखने के लिए नहीं कह रही हूँ मैं, आपको सिर्फ ज़बानी देना है, ओरली जवाब देना है, ताकि हमारी समझ में ये आ जाए कि आपको ये नज़्म अच्छे से समझ में आ गई। सवालों के ज़बानी जवाबात दीजिए। पहला सवाल, आसमां पर क्या छा गए? क्या छा गए? यस, आसमां पर बादल छा गए। दूसरा सवाल है, सारा समा कैसा है या सारा समा कैसा दिखाई दे रहा है? वेरी गुड, सारा समा दीद के काबिल है। सवाल नंबर तीन, शहर की गलियों में किसका शोर है? अरे वाह, वेरी गुड, शहर की गलियों में बच्चों का शोर है। और किसका जोर है? बारिश का। अरे वाह, आपको तो नज्म पूरी तरह समझ में आ गई। अब अगला सवाल देखते हैं, बच्चे कैसा दौड़ते हैं? बच्चे कैसे दौड़ते हैं? बेतहाशा दौड़ते हैं। पांच, किसकी गरज सुनाई दे रही है? किसकी गरज सुनाई दे रही है? वेरी गुड, बादल की गरज सुनाई दे रही है। छठा सवाल है, किसका जोर है? लो, सवाल तो आ ही गया। किसका जोर है? बारिश का जोर है। बच्चों, आप अपने अल्फाजों में जवाबात दे सकते हैं। जैसे मैं कभी कुछ और कभी कुछ सवाल के जवाब दे रही हूँ, तो जैसे मर्जी आ रहा है वैसे जवाब देना है। तो आपको भी कोशिश करनी है कि जवाब देना है, खामोश नहीं रहना है। जवाब दोगे तो नज़्म समझ में आएगी और आपकी भी समझ में आएगा कि हाँ, हम नज़्म को समझ गए। और जवाबात देने से आप में बोलने की सलाहियत पैदा होगी, खुद एतमादी पैदा होगी।
खुद एतमादी मालूम है? अपने पर भरोसा पैदा हो जाएगा कि नहीं, मैं भी जवाब दे सकती हूँ या दे सकता हूँ। इसलिए बच्चों जवाबात दीजिए। सातवां सवाल है, इस नज्म का क्या नाम है? अरे वाह, अरे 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 वाह वाह वाह, इस नज्म का Barsat नाम है। शुक्रिया बच्चों, फिर मिलेंगे अगले सबक में।
उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चों को ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा और बहुत सारी नई मालूमात भी मिली होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हर नया वीडियो आप तक पहुंचे और आप उसका भरपूर फ़ायदा उठा सकें। तो फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।